हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, हम लोगों ने हार्ट का डायग्राम पढ़ा था और उसमें हम लोगों ने सारे के सारे कंडीशंस पढ़ लिए थे और डायरेक्शंस पढ़ लिए थे कि आखिरकार ब्लड किस डायरेक्शन से आता है और किस डायरेक्शन से जाता है और सबसे पहले कहाँ एंट्री लेता है और फिर कहाँ से आउट होता है और फेफड़ों में उसका क्या रोल है। ये सारी कंडीशंस हमने लास्ट क्लास में यहाँ पर पढ़ ली थी। सही बात है। चलिए तो आज हम लोग आगे बढ़ते हैं, आज हम लोग आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब अब उसकी बात रही कि सर हमने लिखा नहीं, ठीक है, तो एक काम करते हैं, इस चैप्टर तक हम लोग लिख लेते हैं, उसके नेक्स्ट चैप्टर से हम लोग पीडीएफ प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है जी। चलो तो आप लोग ऐसा करो, लिखना शुरू करो, लिखना शुरू करो। ये चलो मैं ठीक है पीडीएफ दे दूंगा आज, आज ही दे देता हूँ, टेंशन मत लो। एक टॉपिक ये लिख लो, ब्लड प्रेशर, एक टॉपिक लिख लो ब्लड प्रेशर, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, ठीक है। अच्छा बच्चों, अब आपने देखा होगा, अगर ब्लड प्रेशर नापने वाली अगर मशीन देखी होगी, ब्लड प्रेशर मेजर करने वाली अगर आपने मशीन देखी होगी, तो आपने क्या देखा होगा कि भाई एक इंसान होता है और एक डॉक्टर होता है और जो भी पेशेंट है वो उसके यहाँ पर एक पट्टा सा बांधता है और उसमें अपना स्टेथोस्कोप जो है वो लगाकर भाई पंप सा करते हैं, तो सामने जो होता है उसमें क्या मरकरी ऊपर चढ़ना शुरू कर देता है। तो उससे कैसे पता चलता है हमें कि हाँ जी बीपी हाई है या लो है? तो बच्चों याद रखना, हमारे ऊपरी हिस्से का, ये ऊपर वाला जो हिस्सा है, हमारे बॉडी का ऊपर वाला जो हिस्सा है, इसका प्रेशर 120 एच जी एम एम होता है, ठीक है, मतलब 120, 120, ठीक है, sorry M M H G, M M H G ये होता है। मतलब क्या कि जो पारा होगा, एच जी का मतलब यहां पर है मरकरी, जो मरकरी होगा वो 120 एम एम तक अगर पहुंच रहा है तो इसका मतलब आपका जो बीपी है वो नॉर्मल के आसपास है। लेकिन अगर आपका बीपी 120 के ऊपर, यानी कि अगर मरकरी 120 के ऊपर जा रहा है तो इसका मतलब बीपी क्या हो चुका है, हाई। इसी तरह से बच्चों लोअर बॉडी का, नीचे वाली बॉडी का जो बीपी होता है वो 80 एम एम एच जी होता है। मतलब क्या कि भाई 80, 80 क्या होता है बच्चों, 80 मिलीमीटर होता है। मतलब 80 मिलीमीटर से अगर नीचे रह रहा है तो बीपी लो है और 80 एम एम के आसपास रह रहा है तो इसका मतलब क्या है, हमारा बीपी बिल्कुल ठीक है। तो बच्चों इस तरीके से नापा जाता है। अब होता क्या है ये भी सुन लो कि भाई जो ये प्रेशर होता है, हाँ, ये 120 वाला, इसे सिस्टोलिक, सिस्टोलिक प्रेशर कहते हैं। कौन सा प्रेशर कहते हैं? Systolic pressure. जबकि 80 यानी लोअर बॉडी का जो होता है उसे डायसिस्टोलिक कहते हैं। क्या कहते हैं? डायसिस्टोलिक।
डायस्टोलिक प्रेशर, ठीक है। अभी हिंदी में भी बता देता हूँ मैं कि हिंदी में क्या कहते हैं, ठीक है। आप इसको नोट कीजिए, मैं हिंदी में ही बता देता हूँ इसका नाम। हम्म, हिंदी में, हिंदी में इसका नाम होता है प्रकुचक दाब और इसका होता है अनुशिथिलन दाब, अनुशिथिलन, अनुशिथिलन दाब, ठीक है बच्चों। तो ये होता है, ये अपर बॉडी के लिए होता है और ये लोअर बॉडी के लिए, ठीक है। मतलब लोअर बॉडी अपर बॉडी क्या कहना चाह रहा हूँ समझ भी रहे हो? चलो मैं बता देता हूँ, या लोअर बॉडी अपर बॉडी छोड़ दो, मैं आपको दूसरे लैंग्वेज, लैंग्वेज में समझा देता हूँ कि जब हम लोग, जब हम लोग हार्ट, एक काम करो डेफिनेशन लिखो फिर समझाता हूँ। पहले डेफिनेशन लिखो, लिखो डेफिनेशन लिखो, ब्लड प्रेशर की डेफिनेशन लिखो पहले, ठीक है जी। लिखिए, लिखो, the pressure at which blood is pumped, the pressure at which blood is pumped around the body, around the body, around the body by the heart, around the body by the heart is called blood pressure, is called blood pressure. आगे लिखेंगे, there are two types of blood pressure, there are two types of blood pressure. First लिखेंगे सिस्टोलिक और दूसरा डायस्टोलिक, पहला सिस्टोलिक दूसरा डायस्टोलिक।
देखिए जरा, the maximum pressure at which, यानी अगला लाइन से लिखिए, the maximum pressure at which, the maximum pressure at which the blood leaves the heart, the blood leaves the heart through the main artery, main artery समझते हो ऑर्टा, थ्रू द ऑर्टा ऐसे लिख लो, blood leaves the heart through the aorta, leaves the heart through the aorta during contraction phase, during contraction phase, contraction phase, P H A S E वाला फेज है ये, phase is called systolic pressure, is called systolic pressure. ठीक है, मतलब जब ऑर्टा से हाई प्रेशर के साथ ब्लड बाहर निकलता है तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं भाई, सिस्टोलिक प्रेशर। समझ में आ रही है बात? अगर आपसे कोई पूछे कि सिस्टोलिक प्रेशर कहां से बनता है तो आप बोलेंगे ऑर्टा से बनता है। कहां से बनता है? ऑर्टा से। फिर अगले में लिखेंगे, अगली लाइन में लिखेंगे the minimum pressure in which, sorry, the minimum pressure in the arteries, the minimum pressure in the arteries, the minimum pressure in the arteries during the relaxation phase, during the relaxation phase, during the relaxation phase of heart, during the relaxation phase of heart is called, is called diastolic pressure, is called diastolic pressure, is called diastolic pressure. ठीक है बच्चों, बाकी मैंने आपको लिखवाई दिया है कि भाई हाई प्रेशर का क्या होता है 120, लो प्रेशर का क्या होता है। हाँ, अगर अब, अब कहते हैं बीपी बढ़ गया, बीपी घट गया, तो आपको मैंने बता ही रखा है कि अगर 120 से ऊपर चले जाए तो हाई बीपी, हाई बीपी, 120 से घट गया तो लो बीपी। ठीक है, लोअर यानी लो बॉडी प्रेशर और लो ब्लड प्रेशर। ठीक है, चलो अभी और भी है, ऐसी बात नहीं है, अभी खत्म नहीं हुआ, लिखते चलो। ठीक है, लिखो, आगे लिखो, लिख लो, फिर सारा का सारा मैं एक ही बार में एक्सप्लेन कर दूंगा। चलिए लिखे, लिखेंगे।
लिखिए, the young person have blood pressure, the young person has, the young persons have blood pressure, blood pressure of 110 oblique 75, 110, 110 oblique 75, यानी उसका हाई, ये हायर बीपी ये होता है, लोअर बीपी ये होता है एक यंग बॉडी में, जैसे आप लोग हो, ठीक है। और लिखेंगे but at the time of 60 years, but at the time of 60 years, but at the time of 60 years it could be 145 oblique 90। इसीलिए बूढ़े लोगों को कभी-कभी जल्दी गुस्सा आ जाता है, ठीक है। 145 ऑब्लिक 90 जल्दी रिकवर नहीं कर पाते, ठीक है। आगे लिखेंगे high blood pressure is called hypertension, high blood pressure is called hypertension, high blood pressure is called hypertension, ठीक है। और उसके नेक्स्ट लाइन में लिखो blood pressure is measured by, blood pressure is measured by, अगली लाइन में लिख लो ये, blood pressure is measured by using an instrument, blood pressure is measured by, blood pressure is measured by using an instrument, using an instrument called, called sphygmomanometer. ये है इसका आंसर भाई, ठीक है। Sphygmomanometer, sphygmomanometer is using an instrument called sphygmomanometer, ठीक है, स्फिग्मोमैनोमीटर, ठीक है जी, ठीक है।
चलिए हिंदी में लिखेंगे, हिंदी वाले लिखिए, हिंदी वाले सभी लिखेंगे। लिखिए, दाब जिस पर हृदय द्वारा, दाब जिस पर हृदय द्वारा, दाब जिस पर हृदय द्वारा शरीर में रुधिर पंप किया जाता है, हृदय द्वारा शरीर में रुधिर पंप किया जाता है, रक्त दाब कहलाता है। रक्त दाब बोल लो या रक्तचाप बोल लो, एक ही बात है, ठीक है, रक्त दाब कहलाता है। यह दो प्रकार के होते हैं, यह दो प्रकार के होते हैं, यह दो प्रकार के होते हैं, प्राकुंचक दाब, प्राकुंचक दाब और अनुशिथिलन दाब, प्राकुंचक दाब और अनुशिथिलन दाब, प्राकुंचक दाब और अनुशिथिलन दाब, ठीक है। बता ही दिया है प्राकुंचक कितना होता है, इतना, अनुशिथिलन इतना, ठीक है। आगे लिखेंगे, लिखेंगे एक युवा व्यक्ति का रक्तदाब, एक युवा व्यक्ति का रक्तदाब 110/75 होता है। एक युवा व्यक्ति का रक्तदाब 110/75 होता है, जबकि एक बूढ़े व्यक्ति का रक्तदाब, जबकि एक बूढ़े व्यक्ति का रक्तदाब 145/90 होता है, 145/90 होता है, ठीक है। अब अगली लाइन में लिखो, अगली लाइन में लिखो, उच्च रक्तदाब, उच्च रक्तदाब को, को अति उच्च चाप, ठीक है भाई, अति रक्तचाप कहते हैं, ठीक है भाई। उच्च रक्तचाप को अति रक्तचाप कहते हैं, मतलब हाई बीपी जिसे बोलते हैं, हाइपरटेंशन, ठीक है, हाइपरटेंशन। अब लिख लो, नेक्स्ट लाइन में लिखो, लिखो रक्तदाब, रक्तदाब को, रक्तदाब को रक्त दाब मापी से मापा जाता है। रक्त दाब मापी यानी सिग्मो, ये सिग्मोमैनोमीटर को रक्त दाब मापी कहते हैं हिंदी में, ठीक है। तो लिख लो, रक्त दाब को रक्त दाब मापी से मापा जाता है। लेकिन हिंदी वाले खुश ना हो कि हमें ये नाम याद करने की जरूरत नहीं है, यही नाम याद करने की जरूरत है, ठीक है। क्योंकि हिंदी वालों में कई बार ऐसा हुआ है कि भाई उनसे बकायदा इंस्ट्रूमेंट का नाम पूछा गया है, ठीक है, यंत्र का नाम पूछा गया है। तो यंत्र का नाम रक्त दाब मापी नहीं, यंत्र का नाम ये है, तो ये लिखना वहां पर, ठीक है। चलिए ठीक है जी, तो ये सब खत्म हो गया हमारा। हम्म, तो अब लिखेंगे फटाफट नया topic, lymphatic system. Lymphatic system लिख लो बच्चों। हाँ जी बच्चों, अब हम पढ़ने जा रहे हैं क्या, लिम्फेटिक सिस्टम। लिम्फेटिक सिस्टम, लसिका तंत्र। क्या पढ़ रहे हैं? लसिका तंत्र। प्यारे बच्चों, ये लसिका तंत्र क्या है मैं आपको बता दूं। ये हमारी बॉडी के अंदर छोटी-छोटी गांठें हैं, ठीक है, छोटी-छोटी गांठें हैं, और साथ ही क्या है, पूरी बॉडी के अंदर वेजल्स का एक जाल है, नलिकाओं का एक जाल है, जो क्या करते हैं, जिनका काम होता है आपकी बॉडी को प्रोटेक्ट करना, ठीक है। ये एक ऐसी एजेंसी मान लो, ये एक ऐसी एजेंसी है जो आपकी बॉडी के अंदर बीमारियों से लड़ने की क्या देता है भाई, शक्ति देता है। और फौजियां यानी एक तरह से फौजी तैयार करता है। क्या तैयार करता है? फौजी तैयार करता है। जैसे जब आप बड़े हो जाओगे तो आप पुलिस में जाने के लिए, फौज में जाने के लिए आप अप्लाई करेंगे, तो आप लोगों को क्या होगा भाई, एक सीपीओ नाम का फॉर्म भरना होगा। मतलब फॉर्म एक भरना है, लेकिन आप कई सारे फील्ड में उससे जा सकते हैं। आर्मी में जा सकते हैं, यानी आर्मी के भी बहुत तरह के टाइप्स होते हैं, उसमें जा सकते हो, दिल्ली पुलिस में जा सकते हो, मतलब इस तरीके से बहुत सारी जगहों पे जा सकते हो। तो यानी क्या हुआ, फॉर्म आपने एक भरा लेकिन कई जगहों पे जा सकते हैं, मतलब वो एक एजेंसी का काम कर रही है जो आपके देश को क्या करना चाहती है, प्रोटेक्ट करना चाहती है। तो बस बच्चों यही सेम होता है हमारे बॉडी के अंदर, लिम्फेटिक सिस्टम के अंदर लिम्फ होते हैं, ठीक है। वो वेजल्स के रूप में भी हो सकते हैं, छोटे-छोटे नोड्स मतलब गांठों के रूप में भी हो सकते हैं। तो इस तरह हमारी पूरी बॉडी में फैले होते हैं और वो बॉडी में फैल के एक ही काम कर रहे होते हैं, क्या? हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट। हमारी बॉडी को क्या कर रहे होते हैं? प्रोटेक्ट। अगर इसका आप डायग्राम देखना चाहोगे तो आपको दिखेगा क्या, एक ह्यूमन बॉडी होगी, उसमें नसों का मतलब पल्स का जाल होगा और उसमें जगह जगह पे छोटी-छोटी क्या होंगी, नोड्स होंगी, छोटी-छोटी गांठें होंगी, और उन गांठों का काम क्या है वो आज हम पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है, तो पहले लिख लो डेफिनेशन, फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, लिखो जरा, a system of tiny tubes, tiny tubes, a system of tiny tubes, a system of tiny tubes called lymph vessels, called lymph vessels, lymph vessels and lymph node, and lymph node, node समझते हो ना, छोटी छोटी गांठें, and lymph node in the human body, in the human <coughs> sorry, <coughs> in the human body which transports the liquid, which transports the liquid in the human body, which transports the liquid called lymph, called lymph from the body tissue, from the body tissue, from the body tissue to the blood circulatory system, to the blood circulatory system, body tissue to the blood circulatory system is called lymphatic system, is called lymphatic system. ठीक है, अगली लाइन में लिखो, lymphatic system consists of four parts, lymphatic system consists of four parts, lymphatic system consists of four parts. First, first लिखेंगे lymph capillaries, point number first, lymph capillaries, lymph capillaries. Point number two, larger lymph vessel, larger lymph vessel, larger lymph vessel. Third point, lymph node, lymph node. और फोर्थ पॉइंट लिम्फ, फोर्थ पॉइंट क्या है? लिम्फ।
ठीक है बच्चों, चलो अब एक बार हिंदी वाले लिख लो, फिर आगे कुछ इसके फंक्शन लिखवाता हूं मैं आपको। ठीक है, हिंदी वालों लिखो, मानव शरीर में लसिका गांठों, मानव शरीर में लसिका गांठों तथा लसिका वाहिकाओं, तथा लसिका वाहिकाओं नामक सूक्ष्म नलिका, नामक सूक्ष्म नलिका का तंत्र, सूक्ष्म नलिका का तंत्र जो शरीर ऊतकों से, जो शरीर ऊतकों से, जो शरीर ऊतकों से रुधिर परिसंचरण तंत्र या रक्त परिसंचरण तंत्र, रक्त परिसंचरण तंत्र को लसिका नामक तरल का परिवहन करता है। रुधिर परिसंचरण तंत्र को, तंत्र को लसिका नामक तरल, लसिका नामक तरल का परिवहन करता है, लसिका नामक तरल का परिवहन करता है, लसिका तंत्र कहलाता है, लसिका तंत्र कहलाता है। लिखो अगली लाइन में, यह चार भागों से मिलकर बना है, यह चार भागों से मिलकर बना है। पहला, पहला लसिका केशिकाएं, पहला लसिका केशिकाएं। दूसरा लसिका वाहिकाएं, लसिका वाहिकाएं, लसिका वाहिकाएं।
तीसरा, लसिका गांठें या लसिका ग्रंथियां, दोनों एक ही बात है। लसिका गांठें या लसिका ग्रंथियां, लसिका गांठें या लसिका ग्रंथियां। और फोर्थ पॉइंट है लसिका, और फोर्थ पॉइंट है लसिका। अब जरा कंडीशन समझो बच्चों, मैं कहना क्या चाहता हूं। देखो, लिम्फ कैपिलरीज, फिर लिम्फ वेसल, फिर लिम्फ नोड्स, और फिर क्या है भाई, लिम्फ। ठीक है, हिंदी में आपको पता ही है चारों बातें, लसिका केशिकाएं, केशिकाएं कोशिकाएं नहीं है, केशिकाएं, ठीक है, लिम्फ वाहिकाएं यानी कि लसिका वाहिकाएं, फिर लसिका गांठें या ग्रंथियां, और फिर लसिका। बच्चों देखो, मैंने आपको क्या बताया, ये एक ऐसी एजेंसी है जो हमारे लिए फौजियां तैयार करती है, हमारे बॉडी के लिए फौजी तैयार करती है, रक्षक पैदा करती है, ठीक है, जो हमारी बॉडी को बीमारियों से क्या कर सके, बीमारियों से, इन्फेक्शन से बचा सके, लड़ सके। तो होता क्या है असल में, मैं आपको बताता हूं। ये जो लिम्फ कैपिलरीज होती है ना, ये बहुत ही पतली पतली छोटी छोटी होती है, ठीक है। ये किन से जुड़ी होती है, ये लिम्फ वेजल से जुड़ी होती है। किन से जुड़ी होती है, लिम्फ वेजल से। मतलब क्या, जैसे जैसे मैंने ऑर्टा के बारे में बताया था ना, ऑर्टा एक सबसे बड़ी क्या है, आर्टरी है, और जैसे ही वो दिल से बाहर निकलता है उसके साथ कई सारी क्या होती हैं, वेजल्स वगैरह जो होती हैं, छोटी-छोटी आर्टरीज जो होती हैं वो उससे जुड़ी हुई होती हैं। और जैसे ही बड़ा हाई प्रेशर के साथ उसमें ब्लड जाता है, वो सारी आर्टरीज के अंदर पहुं-, वो सारी आर्टरीज से कहाँ पहुंच जाता है, वो सारी सारी वेन्स में पहुंच जाता है। यही बताया था मैंने। तो इसी तरीके से बच्चों लिम्फ कैपिलरीज बहुत ही पतली और बहुत ही छोटी-छोटी होती हैं। जैसे ही क्या होता है भाई, अब ये लिम्फ कैपिलरीज इनसे जुड़े हुए होते हैं, किनसे, बड़े वाले लिम्फ वेजल से, क्योंकि लिम्फ वेजल ही लिम्फ क्या करता है भाई, कैपिलरीज के साथ जुड़ा हुआ होता है और उनको क्या करता है, एक लिक्विड देता है, ठीक है, बताऊंगा क्या, ठीक। अब क्या होता है, ये लिम्फ वेजल किसके साथ जुड़े होते हैं, ये लिम्फ वेजल जुड़े होते हैं नोड्स के साथ। ये लिम्फ वेजल किसके साथ जुड़े होते हैं, लिम्फ नोड्स के साथ, क्योंकि लिम्फ नोड का मतलब क्या होता है, ग्लैंड का मतलब क्या होता है, ग्लैंड। और ग्लैंड का मतलब काम क्या होता है, फॉर्मेशन करना। याद रखना, ग्लैंड जितने भी होते हैं, ग्रंथियां जितनी भी होती हैं बच्चों, ग्लैंड का मतलब होता है ग्रंथि। याद रखना, आप लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हो कि ग्रंथि का काम, ग्लैंड का काम क्या होता है, फॉर्मेशन करना। क्या करना, फॉर्मेशन करना, मतलब कुछ बनाना, कुछ बनाना। अब ये बनाते क्या है, ये एक स्पेशल टाइप का सेल बनाते हैं, एक स्पेशल टाइप की कोशिका बनाते हैं, एक स्पेशल टाइप की कोशिका बनाते हैं जो हल्का येलो व्हाइट कलर का होता है, येलोइश व्हाइट होता है, येलोइश व्हाइट होता है, मतलब व्हाइट कलर का तो दिखेगा लेकिन उसमें हल्का पीलापन दिखाएगा, ठीक है, ठीक है, जिसे हम लोग हिंदी में कहते हैं पीला सफेद। क्या कहते हैं? पीला सफेद। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना बच्चों। तो लिम्फ नोड का काम क्या है? फॉर्मेशन करना, कुछ बनाना। क्या बनाता है वो? एक सेल बनाता है, कोशिका बनाता है, जो किस कलर का होता है? पीला सफेद कलर का होता है, येलोइश व्हाइट होता है, जिसका नाम होता है लिम्फोसाइट। क्या होता है? लिम्फोसाइट्स, ठीक है। क्या होता है भाई? लिम्फोसाइट। हिंदी में इसको क्या बोलते हैं? लसिका। हिंदी में क्या बोलते हैं इसको? लसिका। क्या बोलते हैं इसको? लसिका, जो कि ये रहा। समझ में आ रही है बात? तो लिम्फ नोड क्या बनाते हैं? लिम्फ बनाते हैं। लिम्फ नोड क्या बनाते हैं? लिम्फ बनाते हैं। और बच्चों जिसको हम लोग लिम्फोसाइट्स भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं? लिम्फोसाइट्स भी बोलते हैं, जिनका काम होता है हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करना। जिसका काम क्या होता है? हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करना। किन चीजों से? बीमारियों से और इन्फेक्शन से, ठीक है। अब ये होता क्या है? अब देखो, मैंने तो यहां से यहां फिगर लेके जा रहा था, लेकिन बॉडी के अंदर ये फिगर कैसी होती है तो ध्यान से सुनेंगे। पहला काम लिम्फ नोड का, क्या काम? लिम्फ बनाना, मतलब लिम्फोसाइट बनाना। लिम्फोसाइट बनाकर, लिम्फोसाइट बनाकर वो लिम्फ वेजल में डाल देता है। किस में डाल देता है? लिम्फ वेजल में डाल देता है। फिर लिम्फ वेजल किस में डाल देता है? लिम्फ कैपिलरीज में डाल देता है। किस में डाल देता है? लिम्फ कैपिलरीज में। और फिर ये लिम्फ कैपिलरीज में जाकर हमारे पूरे शरीर में फैल जाता है और हमारे शरीर की, हमारे शरीर के लिए तीन मेन काम करता है, तीन प्रमुख कार्य करता है। कौन कौन से? तो पहला काम, पहला काम करता है कि जितने भी हमारे बॉडी के अंदर प्रोटीन के बड़े-बड़े टुकड़े होते हैं उनको छोटे-छोटे हिस्सों में तोड़कर आपकी बॉडी को फायदा पहुंचाता है। मतलब आपके शरीर में जितने भी प्रोटीन के बड़े टुकड़े हैं, क्यों? क्योंकि जितने ज्यादा प्रोटीन के बड़े टुकड़े होंगे उतना उसको डाइजेस्ट करना मुश्किल हो जाता है। याद रखना, आप कभी भी प्रोटीन को डायरेक्ट डाइजेस्ट कर ही नहीं सकते। हमारे इंसानों के शरीर में जितने भी इंसान हैं हम लोग, हमारे अंदर इतनी हिम्मत है ही नहीं कि हम प्रोटीन को डायरेक्ट डाइजेस्ट कर लें, वो कोई नहीं कर सकता, ठीक है। तो इस वजह से हेल्प कराने के लिए कौन आता है? वो हेल्प कराने के लिए देखो बाकी चीजें भी करती हैं, ट्रिप्सिन वगैरह जो मैंने सिखाया वो भी करती हैं, लेकिन इनकी मदद की भी जरूरत है हमें। तो ये लोग वहां पहुंचते हैं और प्रोटीन के बड़े टुकड़ों को छोटे टुकड़ों में तोड़कर हमें क्या देते हैं भाई? हमें एक नई कंडीशन में लेकर आते हैं ताकि हम प्रोटीन को डाइजेस्ट करके अपनी बॉडी में लगा सकें। दूसरा, दूसरा क्या है भाई? हाँ जी, हाँ जी, ये क्या करता है? साथ ही साथ ये लिम्फोसाइट्स पैदा करते हैं। क्या पैदा करते हैं? लिम्फोसाइट्स पैदा करते हैं, जो क्या करते हैं? जो कि आपको बीमारियों से, इन्फेक्शन से क्या करते हैं? प्रोटेक्ट करते हैं, बचाते हैं। तीसरा, तीसरा क्या करते हैं भाई?
हाँ जी, तीसरा क्या करते हैं, ये जितने भी वेस्ट प्रोडक्ट हैं इनको आपके शरीर से बाहर निकालने के लिए मदद करते हैं। मतलब क्या, जैसे आपके कोई डेड सेल है उसको बॉडी से अपने आप गिरवाने की कोशिश करेगा भाई, ठीक है। डेड सेल क्या होते हैं कि जो सेल अपने आप क्या हो जाते हैं, डैमेज हो जाते हैं, उनमें आप कोई ताकत नहीं रहती, रहती तो अपने आप ये क्या कर देते हैं, उसको गिरवा देते हैं। आपकी बॉडी के अंदर का जो वेस्ट है उसे पूरी कोशिश करते हैं कि आपकी बॉडी से क्या करवा दिया जाए, बाहर करवा दिया जाए। तो ये तीन मेन काम होते हैं हमारे लिम्फ के। पहला काम क्या बताया मैंने, प्रोटीन के बड़े टुकड़ों को तोड़कर आपकी बॉडी में यूज करवाना। दूसरा क्या बताया, लिम्फोसाइट बनाना और क्या करना, आपकी बॉडी को प्रोटेक्ट करना। और तीसरा काम क्या बताया कि जो भी डेड सेल वगैरह या, अ, वेस्ट प्रोडक्ट है, अपशिष्ट पदार्थ है, उसको आपकी बॉडी से बाहर करवाना। तो ये तीन मेन काम किसके हैं, लिम्फ के, ठीक है। जल्दी से नोट करो फिर लिखवाता भी हूँ। आज लिम्फोसाइट पूरा ये लिम्फ खत्म करा के फिर नेक्स्ट क्लास से एक्सक्रीशन शुरू होएगा। चलो लिखते हैं, चलो बच्चों फटाफट देखो, लिखो इसे, ठीक है। हाँ जी लिखिए बच्चों, जरा लिखिए। Lymph lymph capillaries join to, lymph capillaries join to form larger lymph vessel, join to form larger lymph vessel, and the lymph vessels have, and the lymph vessels have lymph node, and the lymph vessels have lymph nodes at intervals, at intervals मतलब जगह जगह पे, ठीक है।
The lymph node contain, the, uh, the lymph nodes contain, the lymph nodes contain a special type of cells. The lymph nodes contain a special type of cells called lymphocytes, called lymphocytes. आगे लिखेंगे which helping in fighting infection and disease, which helping in fighting infection and disease. ठीक है, चलिए अब लिखेंगे the function of lymph, the function of lymph, तीन मेन काम बताए थे ना, द फंक्शन ऑफ लिम्फ लिखिए। पहला, हाँ जी लिखेंगे lymph, lymph takes part in the nutritive process, lymph takes part in the nutritive process, in the nutritive process of the body, like, like it puts into circulation, it puts into circulation, it puts into circulation large protein molecules, large protein molecules by carrying them, by carrying them from the tissue into the bloodstream, from the tissue into the bloodstream. ठीक है, पता है ना क्यों? क्योंकि कैपिलरीज बड़ी, अ, बड़े प्रोटीन को लेके जा ही नहीं सकती, तो इसलिए यह हेल्प करता है। ठीक है, ब्रेक करके फिर लेके जाता है। आगे लिखेंगे it also carries digested fat, it, it, it also carries digested fat. अब सेकंड पॉइंट लिख लो, लिखो, lymph protects the body, lymph protects the body by killing the germs, by killing the germs, body by killing the germs drained out of the body, drained out of the body, drained out of the body, tissue with the help of lymphocytes, with the help of lymphocytes, with the help of lymphocytes. They are the antibodies of our body. They are, या लि-, ऐसे लिखो, अ, ऐसे लिखो, it makes antibodies for our body, it makes antibodies for our body, it makes antibodies for our body. और लास्ट लिखो, last point, third point, it makes, ठीक है भाई, एंटीबॉडीज फॉर our body लिख लिया। थर्ड पॉइंट लिखो, लास्ट पॉइंट लिखो, lymph helps in removing the waste product, lymph helps in removing the waste product like fragments of dead cells, like fragments of dead cells. Lymph helps in removing the waste product, lymph re-, helps in removing the waste products like fragments of dead cells, like fragments of dead cells. तो लिम्फ खत्म, हिंदी वाले लिखेंगे फटाफट दो मिनट के अंदर। हाँ जी लिखो, लसिका केशिकाएँ लसिका वाहिनाओं, वाहिकाओं से जुड़कर बड़े आकार की बनती हैं। लसिका केशिकाएँ, लसिका केशिकाएँ लसिका वाहिकाओं से, लसिका केशिकाएँ लसिका वाहिकाओं से जुड़कर बड़े आकार की बनती हैं, जुड़कर बड़े आकार की बनती हैं। और उन्हीं वाहिकाओं के, और उन्हीं वाहिकाओं में, और उन्हीं वाहिकाओं में अंतरों पर, अंतरों पर मतलब जगह जगह पर, अंतरों पर लसिका गांठें या लसिका ग्रंथियाँ पाई जाती हैं, लसिका गांठें या लसिका ग्रंथियाँ पाई जाती हैं।
जो लसिका नामक द्रव बनाते हैं, जो लसिका नामक द्रव बनाते हैं, सॉरी लसिका नामक कोशिकाएं बनाते हैं, लसिका नामक कोशिकाएं बनाते हैं, ठीक है, लसिका नामक कोशिका बनाते हैं। अब लिखेंगे जरा लसिका का कार्य, लसिका का कार्य अगली लाइन में लिखो, लसिका का कार्य। पहला पॉइंट लिखो, लसिका शरीर की पोषक क्रिया में भाग लेता है, लसिका शरीर की पोषक क्रिया में भाग लेता है। लिखेंगे यह प्रोटीन और यह प्रोटीन के बड़े अणुओं को, यह प्रोटीन के बड़े अणुओं को, यह प्रोटीन के बड़े अणुओं को, प्रोटीन के बड़े अणुओं को उन्हें उत्तक से रुधिर में लेकर जाता है, उन्हें उत्तक से रुधिर में लेकर जाता है, रुधिर में लेकर जाता है। आगे लिखेंगे, साथ ही यह पाचित वसा को भी लेकर जाता है, साथ ही यह पाचित वसा मतलब पचा, पचे हुए वसा, पाचित वसा को भी लेकर जाता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पे लिखेंगे, लिखो लसिका, लसिका रोगाणुओं को मारकर हमारे शरीर की रक्षा करता है, लसिका रोगाणुओं को मारकर हमारे शरीर की रक्षा करता है, क्योंकि यह रोग प्रतिकारक बना सकता है, क्योंकि यह रोग प्रतिकारक बना सकता है, रोगाणुओं को मारकर हमारी रक्षा करता है और यह रोग और यह रोग प्रतिकारकों को बना सकता है, रोग प्रतिकारकों को बना सकता है, ठीक है। चलिए थर्ड पॉइंट लिखेंगे, लसिका अपशिष्ट पदार्थों जैसे, लसिका अपशिष्ट पदार्थों जैसे मृत कोशिकाओं के अंश, मृत कोशिकाओं के अंश, मृत कोशिकाओं के अंश इत्यादि को हटाने में सहायता करता है, इत्यादि को हटाने में सहायता करता है। ठीक है बच्चों, तो इसी के साथ आपका लिम्फेटिक सिस्टम खत्म हो गया। नेक्स्ट क्लास में एक्सक्रीशन करेंगे, छोटा सा टॉपिक है, फटाफट खत्म करके फिर आगे बढ़ेंगे। ठीक है, तो लास्ट टॉपिक रह गया, इसके बाद आपका ये चैप्टर खत्म। फिर हम लोग सेवन चैप्टर शुरू करेंगे, कौन सा? Control and coordination. तो चलिए आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं।